जानते हो गणपती जी की पूझा पहले क्यों करते हैं? क्यों? एक दिन गणपती जी और उनके भाइक कार्थी के दोनों में बहस हो गई कि वह सबसे बुध्धिमान कौन है? तो वह अपने माता पिता के पास? शंकर पारवती जी के पास? उनसे पूछा? तो शंकर जी ने कहा कि तुम दोनों में से जो भी पृत्वी के साथ चक्कर लगा के पहला आएगा, वो सबसे बुद्धिमान कहलाएगा तो क्या हुआ? उन्होंने रेस लगाई अब कार्ती के की सवारी थी मौर आप बैठके फढ़ अठागी ने अगले सूचा अपने मुद्धिका प्रवबग्द किया उन्होंने अपने माता पिता को प्राणाम किये और उनकी सबारी है चूहा तो चूहे पर बैढ के अपने माता-पिता के इड़द-गिरद साथ-चक्र लगा के आगे उनसे पुछा ही क्या किया तो उन्होंने कहा कि मेरी पृत्वी कहो या मेरा संसार कहो जो भी है मेरे माता-पिता आई है ए बात को सुनकर शंकर जी बहुत प्रसंद्न हुए उ इसलिए गणपती जी देवों में देव है क्योंकि वो अपने माता-पिता का सम्मान करते हैं बेटा, दुनिया में अपने माता-पिता से बढ़कर कुछ भी नहीं है समझें